मार्क्स कहता है, दुनिया के मजदूरों, तुम सब एक हो जाओ। मार्क्स के विचार में यहाँ कौन है ऊपर? शोषण करता। और यहाँ कौन है? शोषित। ये शोषित कौन है? जन या सर्वहारा। मार्क्स ये समझाता है कि भैया जो तुम लोग हो ना जन, जिनकी आबादी सबसे ज्यादा है, किसकी आबादी सबसे ज्यादा है? सर्वहारा की। कहता है मार्क्स की सबसे ज्यादा जो शक्ति है वो इसी के पास है, शक्तिशाली यही है, इसको पता नहीं है कि ये क्या हो रहा है। अगर इसको पता हो जाए तो ये विध्वंस पैदा कर दे। इसीलिए मार्क्स कहता है दुनिया के मजदूरों तुम सब एक हो जाओ, दोनों हाथ उठा लो, जो भी तुम्हारे हाथ में उसको लेकर आगे बढ़ो, एक रक्त रंजित क्रांति कर दो और सर्वहारा समाज का स्थापना करो। इस उपन्यास में भी ये भाव दिखाई देगा, क्योंकि मार्क्स है ना सब जगह। देखो अब मार्क्स अंदर है यहाँ, क्योंकि यशपाल खुद मार्क्सवादी हैं। यशपाल का जो उपन्यासों में अगर आप देखेंगे तो एक उपन्यास उनका है दादा कामरेड। कामरेड किसको कहते हैं पता है? साथी। कोई वहां छोटा बड़ा नहीं, सब साथी हैं, सब साथी लड़ेंगे, साथी एक साथ जिएंगे और एक साथ मरेंगे। कामरेड हैं हम सब। तो बड़ा अपीलिंग होता है। जो निम्न वर्ग का आ जाता है उसको कोई कहे अरे कामरेड आओ साथ में, हमेशा से वंचित है, शोषित है, पहली बार उसको लगा यार बराबरी की बात हो रही, विचारधारा बड़ी अच्छी दिखाई देती है। और अच्छी विचारधारा जब आती है तो जनता उसको हाथों हाथ लेती है। इसीलिए मार्क्सवाद की विचारधारा गरीबों की विचारधारा है, वंचितों की विचारधारा है, और वंचित लोग जो हैं इसमें केंद्र में आते हैं। लेकिन फिर इसमें भी जो बुद्धिजीवी हैं वो खा जाते हैं इनका अधिकार। इसीलिए मार्क्सवाद की जो राजनीति करने वाले जो लोग थे वो धीरे-धीरे खत्म होने लगे, क्योंकि ये आम जनता के अधिकारों का दमन करने लगे और केवल विचारधारा के आधार पर लोगों को भ्रमित करते। तो यहाँ आपको एक बात ये भी समझ में आएगी कि शक्ति का मूल स्रोत क्या है? सर्वहारा वर्ग के पास है। जैसे आप भारत का संविधान पढ़ेंगे तो भारत में शक्ति का स्रोत क्या है? भारत की जनता है। कौन है? भारत की जनता ही शक्ति का स्रोत है। हम भारत की जो जनता है ना, उससे ज्यादा शक्तिशाली कोई नहीं।